हेलो दोस्तों वेरी वेरी गूड मॉर्निंग कैसे हैं आप उमीद करती हैं आप सब बहुत बहुत अच्छे होंगे और एक बार फिर से स्वागत करती हूं मैं आप सब का एक नए व्लॉग में और एक नए दिन की सुरुआत हो चुकी है सुबह की इतने सारे कामों को भी रिलैक्स होके करती हूं अपनी जो मॉर्निंग है न उसको सुकून से भरावा और रिलैक्स वाली कैसे मैं बनाती हूं कैसे अपने कि मुझे ठीक पांच बजे जैसी जो है फोन की घंटी बजेगी न वैसे ही मैं उठ जाओंगी तो बैस उसी को माइंड में सेट करके सोती हूं और फिर मुझे उठने में कोई प्राबलम नहीं होती है तो इसके बाद मैंने अपना फ्रैस अगरा जो काम होता है वह कर लिया है और बहार देख सकते हैं आपकी अभी पूल अंधेरा है तो पांच बची तो खैर अंधेरा ही रहता है लगब अब जो है थोड़ा सा टाइम मतब 6 बजे के करीब जो है आपको थोड़ा सा हलका सा उजाला नजर आने लगेगा तो बस यहां पे उसके बाद जो है अपने बीद दूर हो जाती है और अच्छा भी रहता है तो एक गरम पानी का गिलास जो मैंने पी लिया है गुट-कुट करके और उसके बाद जो है अम मैं सबजी काटने लगी हूं तो मुझे आज बनानी है आलो बीन्स तो अलो बीन्स की तैयारी ना बीन्स की मैंने राथ को काटने में तो चौपिंग बॉर्ड में साथ आठ बींट्स एक बारी में जो है इस तरह की से काट लेती हूं और थोड़ी से सब्जी तो मुझे चार जनों की सब्जी तो बनानी होती है और बच्चे इतना बींट्स वगेरा खाते निये वह आलू ही घाते हैं तो आलू की जो सब्सक्राइब नास्ता तयार चाहिए होता है बच्चों के पापा को और बच्चों को भी क्यूंकि इनका स्कूल का और ड्यूटी का टाइम जो है सेमी होता है तो चलिए जी आ गई हूं अब रूम में तो धीरे-धीरे करके जाड़ों लगा रही हूं क्योंकि जो है खुस सब्सक्राइब ना चमके और उसको डिस्टरब ना हो तो बस यहां पे दीरे-दीरे करके मैंने बैट की नीचे भी जाड़ों लगा ली है और जो समान है ना चियर वगेरा में उनको खिसका नहीं रही हो दर दर से बस उनको आराम-आराम से बैट के ही मैंने सारी जाड़ों लगा दिये तो देखिए हमें तो अपने काम करने ही है अपने टाइम के अनुसार लेकिन जो है दूसरों के टाइम का और दूसरों के मतलब सुईधा का भी हमें ध्यान ड़कना चाहिए ताकि दूसरों को डिस्टरब ना हो तो बस यहां पे इस वाले रूम की मैंने लगा दिये, अब मैं लाइट बंद कर दूँगी, दरवाज़ा भी बंद कर दूँगी, और उसके बाद जो है, एक एक करके मैं सारे रूम पे जो है, अच्छे से ज़ाड़ू लगा दूँगी, तो ज़ाड़ू का काम हुआ रहेगा ना, तो उसके बाद रह जाता है, में ल तो इधर ये भी अपनी एक्ससाइज कर रहे हैं, और इधर जो है, मेरी भी एक्ससाइजी चल रही है, ज़ाड़ू लगा रही हूँ, तो ये भी किसी एक्ससाइज से कम नहीं होता है, हमारे घर के काम, तो चलिए जी, यहाँ पर मैंने लास्ट में, जो है, किचन से होते व उपर टाइम हुआ है, मुझको ज़ाड़ू लगाते लगाते, तो चलिए जी, यहाँ पर ज़ाड़ू मेरी कम्पलीट होती है, अब आ गई हूँ कीचन में, तो कीचन में अब बनाऊंगी मैं खाना, तो खाना बनाने से पहले अपनी गैस को और काउंटर टॉप को चोड़ी-चोड़ी नहीं काड़ी है, जिससे सबजी दिखने में अच्छी लगती है, तो चलिए जी, आलो भी मैंने जो है, लंबे-लंबी स्लाइस में ही काड़ दी है, बीन्स की तरह, और आब मैं जो है, इसमें तड़का लगाऊंगी, राई और जीरे का, तो आदी साथ जो है, आलो पे अच्छा कलर आजाएगा, और थोड़ी देर जब तक ये थोड़ी से सॉप्ट होते है, आलो तब तक मैं इनको पकाऊंगी, तो इतना मेरे पास टाइम इदर बचिया है, तो मेरे जो मसाले है, वो खतम हो रहे है, तो मैंने मिर्ची पाउडर और धनिय जाता है, तो चलिए जी, यहां पे अब मैंने थोड़े से आलो सॉप्ट हो चुके हैं, तो यहां पे मैंने सारे मसाले एड कर दिये है, मिर्ची पाउडर, धनिया पाउडर और नमक, और साथी जो है ना तमाटर भी डाल दिया है, और इसमें जो है बीन्स भी डाल दी है, तो इस समय तक जो आलो है, वो 50% जो है हमारे गल चुके हैं, तो बस अब 50% और गल आना है, और वो बीन्स के साथ गल जाएंगे, तो ऐसे में सब्जी जटपट बन जाती है, साथ में खड़ी भी बनती है, और जो बीन्स में जो न्यूटन्स है, वो भी बने रहेंगे, तो यह जो कलसी है इसको मैं डेली मांच के और पानी भर के रख लेती हूँ इसमें, तो यह पानी काम आता है मेरे खाना बनाना, जो दिन भर खाना बनता है तो इसी पानी से बनाती हूँ मैं, तो चलिए जी हाँ पे ताजा पानी भरेंगे, तो सब्जी जो है पक चुकी है, और साथ में जो है मैंने चाई भी चड़ा दी है, तो चाई में दूर डाल दिया है, वो पकती रहेगी धीरी धीमी-धीमी, आज पे जब तक मैं यहां पर रोटिया बनाती हूँ, तो बच्चों के पापा भी अपना नहा दूए, बत्ती च प्यार करनी शुरू कर दिया, तो यहां पर सब्जी रखूंगी, और साथी गर्मा-गरम रोटियां, दो रोटी जो है उनके लिए में बना दूए, तो आज कल ना कुछ दिनों से में एक नया रूल फॉलो कर रही हूँ, तो मैं रोज सुबह और रात को जो रोटी बनती है तो फिर थोड़ी सी प्राब्लम हो जाती है, तो बीच बीच में ना कई बार में यह चीजें जो होती हैं इनको फॉलो करती हूं अब थोड़ा सा कभी कबार भूल भी जाती हूं, तो चलिए मतलब जीन चीज़े段 को फॉलो करने का मेरा मन करता है बस मैं उनी को करती हूं, वागी ज़्यादा बड़न, इस तरीके से कुछ भी नहीं लेती हूँगी, हम से कुछ फॉलो नहीं हो रहा है, हम अपनी लाइप में स्ट्रेस लेके अपना सुरुवात कर रहे हैं, तो चलिए जी, हाँ पे आप मैं बना रही हूँ वैसो के लिए अचारी प्राठा, जो अचारी प्राठा होता है, यह चाय के साथ नास्ते में बहुत ज़्यादा पसंद है, तो चलिए जी, हाँ पर मैंने टिफिन पैक कर दिया है, सबजी, रोटी और थोड़े से अंगूर रख दिये हैं, तो यहाँ पर जस्ट वैसो से 15-20 मिनट पहले इनके पापा चले गए थे, और उसके बाद वैसो, तो खुसी जो है, आजकल स्कूल नहीं चाहरी है, क्योंकि पेपर का टाइम चल रहा है, तो पेपरों की तैयारी कर रहा है, तो बस जी बच्चे स्कूल चले जाएं, और हस्बेंड टाइम पर ड्यूटी पर निकल जाएं तो यहाँ पैसा लगता है, कि एक टास्क हमने सक्सिस्फुली कम्पलेट कर लिया है, तो चलिए जी, अब मैं वैसो के जाते ही, यहाँ पर लग चुकी हैं अपने कामों पर, तो सबसे पहले मैं लाउंडरी लगाऊंगी, तो मैंने रात को ही रजाई का कबर होता है, हमारे बेडरूम का, उसका कबर निकाल दिया था, तो यहाँ पर मसीन का जो स्टैंड है ना नीचे उसके लिए आरा था कमेंट, तो वो हमने लोकल अपने मार्केट से ही ले लिया है, और डस्टिंग वगेरा करूंगी, तो बस यहाँ पर मैंने 14 तारी को यलो साड़ी निकाली थी पहनने के रहे जस्ट पांच मिनट पहनी होगी और उतार दी क्योंकि उसका बिलाउस टाइट हो गया था, तो यही होता है, सर्दों में खाखा के खापी के खूप सारा हमें पता नहीं चलता है, लेकिन खापी हम अपना फैट बढ़ा लेते हैं, तो बस उसको अब कंट्रोल करना है, कैसे करना है वह भी कुछ पता नहीं है, तो चलिए जी, यहाँ पर इसको जो है, यहाँ पर मैंने डस्टिंग भी कर दी है अपने बैड की, और बैड के लिए पूछ रहेते हैं कोई कि बैड कहां से लिया है, तो यह बैड ना, क्या बोलो मैं मेरे साधी का है, तो पापा ने मलदा गिफ्ट किया है, और यहीं लोक अपने चीजे दिखती रहती है, उन सब की मैं डेली डस्टिंग कर लेती हूँ, तो इसी से मन को भी तसलिह होती है, कि हाँ भई हमने सफाई अच्छे से कर ली है, तो लगी हाथों जो है, मैंने यह ड्रेश्चिंग टेबल भी अच्छे से साब कर लिया है, तो बहार पर य डाइनिंग एरिया भी साब करूंगी, तो यह वाला डाइनिंग जो टेबल है, यह तो खैर डेली इस पे निसान पड़े ही रहते है, तो इसको मैं डेली साब करती हूँ, और उसके बाद जो पोछा लगेगा, तो पोछा लगाने से पहले जो है, अपना वास पेसीन में मैं तो फिसल सकता है, तो बस अफटा पर से मेरी लगेगी सारे कमरों में पोछा, तो पोछा भी मुझे बैठ के ही लगाना ज्यादा पसंद आता है, क्योंकि ना एक तो अच्छे से पोछा लग जाता है, साथ में जो कोने या फिर दिवार के जो किनारे पे जाती रहती ना उपने घर के कामों को मुझे खुद से करना ही जादा पसंद है, तब ही मुझे ना तसली होती है, इसलिए सिर्फ एक महिना ही हुआ और एक महिने महीने मैं अपनी जो हाउस हेल पर है जो लगाई थी, उनको हटा दिया है, तो यही था कि मुझे मुझे मतलब खुद से ही अ इदर का फ्लोर तो सूख चुका है बट इदर का भी गीला है तो इदर के लिए फैन चला दिसते हैं तो ये फटाफट से सूख जाएगा और ये डोर मेट्स वगे रहे हैं इनको मैं छट पे डालूंगी और अब चलते हैं बालकनी की तरफ अभी मैंने बालकनी की रह रही है तो मैं बालकनी में कर लेती हूं फटाफट से पोचा तो सुबह की इतने काम जो होते है ना फटाफट से वो तभी होते हैं जब हम जल्दी उठते हैं तो जल्दी उठके अपने कामों को सुरू कर दो ना तो हमारी जो मौनिंग होती है वो एकदम सुकून वाली एकदम डिलाक्स वाली होती है और जो है खुद के लिए भी हम हर्ट सी होती है जुझलावट होती है कि हमारे काम नहीं नहीं पड़ रहे हैं और वो सब अपने बच्चों पे या पर पती पे जो है गुस्सा निकलता है उससे जो है वो भी परिसान रहते हैं और हम खुद तो खेर परिसान रहते हैं तो इन सब से बचे रहना चाहते हैं तो बोकारब पेरा लोगी होँए जू विलुी है उनको लात ही सबाने हो कुल को आर्ण तो चलिए यहां पर मैनेional काली वगेड़ा और लोगेड़े शट धूल दाल दीकल्सनिकल होँएंफंग इसको मैं आज पहनने वाली हूं मन कर रहा है क्योंकि तोड़ी से अब इतनी ज्यादा ठंडी नहीं रही है तो बस नहां के मैंने वही सूट डाल दिया है और उसके बाद जो है ना तोड़ा सा सड़क पे जहां करी हूं जैसे होता है ना खुसी बोलती है बड़ी बेटी मेरी बोलती है आओ बहने चुगली करें तो वही वाला गुरूप जो है सड़क में जो है खड़ा हो रख है बाते कर रहे हैं कुछ लेडिस तो बस मैं उन्हीं को देख रही थी कौन-कौन जो है किस-किस को मज़ा आता है ऐसा गुरूप जोईन करने में तो जब दो चार लेडि बहुत सारे इसमें धूल जाते हैं तो उसके बाद मैं आ गई हूँ पूजा करके और तुलसा जी को जल चड़ाने के बाद अब मैं करूँगी अपनी किचन को अच्छे से साफ तो मैंने यहां पर गैस पे और काउंटर टॉप पे पूरे पे साबूर लगा दिया है और उस मेरा फास रहे तो इसलिए जो फास वाला जो दिन होता है मेरा उस दिन मेरा यही रहता है कि मैं पूजा करने के बाद मतब पूजा करने से पहले पहले जो है सबका नास्ता कंप्लीट करवा दू और उसके बाद जो है अपनी किचन को अच्छे से साफ करके और सारे बरतन ज अगेरा सबकुस दुल के और इनको अच्छे से पहुचके तब जाके मैं अपने लिए चाय बनाऊंगी तो मुझे तब जाके रिलाक्स मतब अच्छा लगता है तो चलिए फ्रेंड्स यहां पर चाई भी मेरी बन चुकी है और मैं आराम से चाय पीऊंगी और जिस परतल में म खाने और वैसे इस ब्लॉग का एंड में यहीं पर करोंगी मसीन बड़ा सोर कर रही है तो चलिए दोस्तों इस वीडियो का मैं यहीं पर कर देती हूं काम तो मेरे चलते ही रहेंगे और इस वसाब से फिर मेरा ब्लॉग जो है लंबा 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 होता चला जाएगा तो चलिए पूरा गर जो है साब सुत्र है और इसके मंदब एक्दम अच्छा लगता है एक्दम रिलाक्स फिरी होके अब मैं अराम से अपनी चाही नजोई करूंगी और साथ में जो है एडिटिंग का काम भी करूंगी तो मेरे पास बहुत सारा टाइम बच जाता है एडिटि आज की वीडियो को और चैनल में पहरी बार आ रहे हैं तो सब्सक्राइब किया कीजिए मिलती हूं आपको नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बाइबाइब